हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हो आप? आपका स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके अपने चैनल ड्रीमर्स पर। दोस्तों सबसे पहले तो जो भी स्टूडेंट आज नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और जो साइड में बेल आइकन है इसको भी प्रेस कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो भी हमारी डेली करंट अफेयर की वीडियोस होती है सुबह के टाइम और जो हमारी ट्रिक की वीडियोस होती है उनका जो नोटिफिकेशन है आपको डेली बेसिस पर मिलता रहेगा। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए अट्ठारह जून दो हज़ार बीस के जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस रहे हैं उनको डिस्कस करने जा रहा हूं। आपको तो पता ही होगा कि पांच से छह क्वेश्चन दोस्तों सभी गवर्नमेंट एग्जाम में पूछे ही पूछे जा, जाते हैं और सभी गवर्नमेंट जल्दी ही होने वाले हैं क्योंकि लॉकडाउन की वजह से नहीं हो पाए थे। जो बीच में रह गए थे एग्जाम वो भी होने वाले हैं। जैसे कि जो सी एच एस एल के एग्जाम हुए थे, दो तीन शिफ्ट उनकी हो चुकी थी, लेकिन वो भी होने वाले हैं अगस्त में। तो आप बिल्कुल प्रिपेयर हो जाइए। सभी करंट अफेयर क्वेश्चंस को आपको पढ़ना है और वीडियो को बहुत ही शुरू से लेकर आखिरी तक आपको देखना है। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। और दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर करना है, जो भी आपके फ्रेंड्स है, व्हाट्सएप ग्रुप है पढ़ाई के, वहां पे जाके इस वीडियो को शेयर जरूर करना है। इस वीडियो का जो पीडीएफ लिंक होगा आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके वहां पे पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन से शुरुआत करते हैं। हाल ही में World Day to Combat Desertification and Drought कब मनाया गया है? ऑप्शंस को पढ़ लेते हैं, पंद्रह जून को, सत्रह जून को, सोलह जून को या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जिसका राइट आंसर है वो हो जाएगा सत्रह जून, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है इस क्वेश्चन का वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इस नाम को आपको याद रखना है, क्या नाम है? World Day to Combat Desertification and Drought. ये दोस्तों क्यों मनाया जाता है? हर साल मरुस्थलीय और सूखे के प्रभाव के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए और इसकी रोकथाम के लिए जो जरूरी कदम उठाए जाते हैं तो उनको बताने के लिए, जो अवेयर करने के लिए दूसरों को, इस चीज को, इस दिन को मनाया जाता है। कौन से को? World Day to Combat Desertification and Drought को। तो I think आपके समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ऑप्शन नंबर जो बी है सत्रह जून, इस दिन इसको मनाया जाता है हर साल। चलते क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में मनरेगा के तहत सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला राज्य कौन सा बना है? दोस्तों मनरेगा एक स्कीम है जो कि गवर्नमेंट स्कीम है। इसके तहत जो भी श्रमिक होते हैं, जो काम काम करते हैं और मतलब डेली बेसिस पर वो उनको वेजेस मिलती है, ये दोस्तों वो स्कीम है जिसके अंडर वे काम करते हैं। तो दोस्तों हर एक स्टेट में इस स्कीम को लागू किया हुआ है सेंट्रल गवर्नमेंट ने। तो दोस्तों सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला कौन सा राज्य बना है? ऑप्शंस को पढ़ लेते हैं, गुजरात, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। मनरेगा के तहत उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा रो, रोजगार देने वाला राज्य बन चुका है। और मनरेगा की फुल फॉर्म क्या है? मनरेगा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? M G N R E G A. MNREGA, इसकी फुल फॉर्म क्या है? Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act. ये दोस्तों इसकी फुल फॉर्म, ये आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ऑप्शन नंबर जो बी था उत्तर प्रदेश, इसका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
और जो उत्तर प्रदेश है वहां से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो देख लेते हैं। जियो कम्युनिटी किचन वाला पहला राज्य, यानी कि इस चीज की शुरुआत करने वाला कौन सा राज्य बना है? वो बना है उत्तर प्रदेश। दोस्तों उत्तर प्रदेश सरकार ने गूगल के साथ मिलकर जियोटेक कम्युनिटी किचन एक पहल शुरू की है। वर्चुअल अदालतों के जरिए सुनवाई करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? उत्तर प्रदेश। प्रवासी राहत मित्र ऐप किसने शुरुआत की है? उत्तर प्रदेश सरकार ने। आरोग्य सेतु ऐप अनिवार्य किसने किया है? उत्तर प्रदेश सरकार ने। और दोस्तों एक ऐप और है आयुष कवच, या से भी बोल सकते हैं आयुष कवच। ये दोस्तों ये जो ऐप है ये भी उत्तर प्रदेश सरकार ने लॉन्च की है आयुष कवच के नाम से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और जो उत्तर प्रदेश के, मैं आपको बता देता हूँ, जो उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है उनका नाम क्या है? योगी आदित्यनाथ। वहाँ के जो राज्यपाल है उनका नाम क्या है? आनंदीबेन पटेल। वहाँ का जो पशु है, राष्ट्रीय पशु का नाम क्या है? बारहसिंगा। पक्षी का क्या नाम है? राष्ट्रीय पक्षी का नाम सारस या फिर क्रोंच क्रोंच। वृक्ष का नाम क्या है जो राष्ट्रीय वृक्ष है उत्तर प्रदेश का? अशोक। और जो वहाँ का पुष्प है, राष्ट्रीय पुष्प, उसका नाम क्या है? पलाश। ये भी आपको याद रखना है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आते हैं थर्ड पर। हाल ही में किसने कोविड नाइनटीन की वजह से सबरीमाला मंदिर, ये आपको याद रखना है, सबरीमाला मंदिर उत्सव को रद्द कर दिया है? इस राज्य ने किया है? आंध्र प्रदेश ने, केरल ने, कर्नाटक ने, या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा केरल, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों हर साल सबरीमाला जो मंदिर है वहां पे एक उत्सव मनाया जाता है जिसका नाम है अरट्टू। ये उत्सव का नाम आप याद रख लेंगे, अरट्टू। इस उत्सव को दोस्तों रद्द कर दिया गया है किसके कारण? कोविड नाइनटीन के कारण, जो कि सबरीमाला मंदिर में मनाया जाता था। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर जो बी केरल है इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर। ये ये आपको याद रखना है कि जो उत्सव का नाम है वो है अरट्टू। थोड़ा केरल के बारे में पढ़ लेते हैं, वहाँ के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं स्टेटिक, वो थोड़ा देख लेते हैं। केरल की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। वहाँ के जो गवर्नर या राज्यपाल का नाम क्या है? आरिफ मोहम्मद खान। तिरुवनंतपुरम वहाँ की राजधानी है। चीफ मिनिस्टर का नाम क्या है? पिनाराई विजयन। वहाँ के कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क भी है, Silent Valley National Park, Eravikulam National Park, Anamudi Shola National Park, Pampadum Shola National Park और मेथिकेतन सोला नेशनल पार्क। दोस्तों कुछ नेशनल पार्क ऐसे हैं जिसमें कि सोलह वर्ड आया हुआ है, सोलह आप देख सकते हैं, इसमें भी आया हुआ है, इसमें भी आया हुआ है और इसमें भी आया हुआ है। अगर एग्जाम में किसी भी नेशनल पार्क में सोलह वर्ड आता है तो दोस्तों आपको बिल्कुल राइट आंसर लगाना है कि वो केरल स्टेट से बिलोंग करता है। वो जो हमारे जो नेशनल पार्क है, अगर किसी नेशनल पार्क में सोलह आता है, S O L A, S H O L A, सोलह या फिर हिंदी में सोलह आप ऐसे बोल सकते हो। सोलह अगर वर्ड आता है तो दोस्तों जो नेशनल पार्क है वो किससे बिलोंग करता है? वो करता है केरल से। ये आपको याद रखना है। ये दोस्तों एक तरह की ट्रिक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आते हैं फोर पर। हाल ही में मुखमल्द कली, या नाम आपको याद रखना है मुखमल्द कली अबिल गजिएव ने किस देश के प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है? ये किस देश के प्रधानमंत्री थे? कजाकिस्तान, सूडान, किर्गिस्तान या फिर इनमें से कोई नहीं। दोस्तों जिसका राइट आंसर है वो हो जाएगा किर्गिस्तान, यानी कि जो ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप देख सकते हैं यू है, ये है मुखमल्द कली, कली जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आते हैं दोस्तों फाइव पर। हाल ही में दीनू रणदीवे दीनू रणदीवे का निधन हुआ, वे कौन थे? वो एक लेखक थे, पत्रकार थे, गायक थे या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा पत्रकार, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। दीनू रणदीवे एक पत्रकार थे, आप देख सकते हैं ये है रण दीनू रणदीवे, ये एक पत्रकार थे और साथ साथ में दोस्तों एक स्वतंत्रता सेनानी भी थे। ये आपको याद रखना है, स्वतंत्रता सेनानी और पत्रकार दोनों थे। कौन? दीनू रणदीवे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर था, यानी कि पत्रकार। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्लेटेड फैक्ट्री मॉडल को अपनाने का फैसला किया है? ये किस राज्य सरकार ने किया है? ऑप्शंस को पढ़ लेते हैं। उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र ने, आंध्र प्रदेश ने या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका दोस्तों जो राइट आंसर है वो हो जाएगा उत्तर प्रदेश, यानी कि जो ऑप्शन नंबर ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने प्लेटेड फैक्ट्री मॉडल को अपनाने का फैसला किया है। और ये प्लेटेड फैक्ट्री मॉडल है क्या? जैसे कि दोस्तों जो उद्योगपति होते हैं, जो बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं, अगर उनके पास पांच एकड़ अगर उनके पास पांच एकड़ से जम, एक पांच एकड़ जमीन से ज्यादा है, अगर इससे ज्यादा जमीन है तो दोस्तों वो इसके एक यानी कि अपनी जमीन के एक चौथाई भाग पर वे वो एक फैक्ट्री लगा सकते हैं। ये दोस्तों है प्लेटेड फैक्ट्री मॉडल। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है। यानी कि अगर किसी भी बिजनेसमैन के पास पांच एकड़ से ज्यादा जमीन है तो वो उसके एक चौथाई भाग पर फैक्ट्री लगा सकता है। यानी कि ऐसा किसने, ये मॉडल किसने अपनाया है? ये अपनाया है उत्तर प्रदेश सरकार ने। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आते हैं सेवन पर। हाल ही में किसने ऑनलाइन बाल यौन शोषण से निपटने के लिए प्रोजेक्ट प्रोटेक्ट शुरू किया है? तो ये किसने शुरू किया है? ये दोस्तों किया है, ऑप्शंस को पढ़ लेते हैं, ट्विटर ने, इन्फोसिस ने, फेसबुक ने या फिर इनमें से कोई नहीं। दोस्तों जिसका राइट आंसर है वो हो जाएगा फेसबुक, यानी कि जो ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फेसबुक ने दोस्तों गूगल और प्लस माइक्रोसॉफ्ट के साथ मिलकर इस प्रोजेक्ट की शुरुआत की है। किसकी? प्रोटेक्ट की, P R O T E C T, protect project की शुरुआत किसके साथ मिलकर की है? गूगल और माइक्रोसॉफ्ट के साथ मिलकर की है फेसबुक ने। किसके खिलाफ? बाल यौन शोषण से निपटने के लिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। I hope आपके समझ में आ गया होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर था फेसबुक। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। हाल ही में राजपर्व अथवा राजा पर्वा कहाँ मनाया जाता है, कहाँ मनाया गया? तो दोस्तों जो राजपर्व है इसको क्या बोलते हैं? राजा पर्व भी इसको बोलते हैं। ये दोनों दोस्तों एक ही वर्ड है, यानी कि लिखने का तरीका अलग है। राज रजपर्व या फिर राजा पर्वा, नाम एक ही है दोस्तों। ये किस राज्य में मनाया गया? कर्नाटक में, उड़ीसा में, पश्चिम बंगाल में या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका दोस्तों जो राइट आंसर है हो जाएगा उड़ीसा, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उड़ीसा स्टेट में रजपर्व अथवा राजा पर्वा मनाया गया है। दोस्तों इस चीज को याद रखना है क्योंकि ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते ही आते हैं जो थोड़े उत्सव से रिलेटेड होते हैं, किसी पर्व से रिलेटेड होते हैं, ये आपको याद रखने हैं। ऑप्शन नंबर बी उड़ीसा इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उड़ीसा से रिलेटेड। मोहम्मद रफीक उड़ीसा मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं उड़ीसा के, जो कि हाई कोर्ट के हैं। मो जीवन पहल और मो प्रतिभा पहल जो कि उड़ीसा में इस पहल की शुरुआत की गई है। हीरो टू एनिमल अवार्ड जो कि पेटा द्वारा दिया जाता है। पेटा एक ऐसी संस्था है जो जानवरों के लिए काम करती है। और दोस्तों ये हीरो टू एनिमल अवार्ड किसको दिया गया है? ये दिया गया है नवीन पटनायक को, जो कि उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक। ये इनको क्यों दिया गया है? ये दोस्तों इसलिए दिया गया क्योंकि नवीन पटनायक ने जानवरों के लिए एक अलग फंड जारी किया था। इस चीज को देखते हुए पेटा ने इनको हीरो टू एनिमल अवार्ड दिया गया था। Satkosia tiger reserve, Simlipal national park, Gahirmatha wildlife sanctuary और चिल्का लेक कहाँ पे है? ये भी सब उड़ीसा में है। ये आपको याद रखने हैं चारों पॉइंट। बढ़ते आगे क्वेश्चन नंबर आते हैं नाइन पर। हाल ही में किसे खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? ये थोड़ा यहाँ पे मिस मिसप्रिंट हो गया दोस्तों, ये क्वेश्चन यहाँ तक है। पीवी सिंधु को, हिमा दास को, साइना नेहवाल को या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा हिमा दास, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनको हाल ही में खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। और दोस्तों जो हिमा दास है ये किस स्टेट से बिलोंग करती है? ये बिलोंग करती है दोस्तों असम से। असम की ये रहने वाली है, जो कि दोस्तों एक रनर है, यानी कि एक धावक है या फिर एक एथलीट है, जो कि चार सौ मीटर, तीन सौ मीटर, एक सौ मीटर दौड़ती है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है हिमा दास। आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये है हिमा दास, आप देख सकते हैं ये असम से बिलोंग करती है। बढ़ते हैं आगे, आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर।
हाल ही में भारत का कौन सा निर्माण क्षेत्र पूरी तरह से डिजिटल हो गया है? निर्माण क्षेत्र यानी कि कंस्ट्रक्टन कंस्ट्रक्शन फील्ड, ये कौन सा पूरी तरह डिजिटल हो गया है? बी आर ओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, या फिर एल एन टी, या फिर एन एच ए आई, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सी यानी कि एन एच ए आई। इसकी फुल फॉर्म भी आप नोट कर लेंगे, national highway national highway authority of India. ये दोस्तों एन एच ए आई की फुल फॉर्म है, इसको नोट कर लेंगे। दोस्तों कौन सा क्षेत्र पूरी तरह डिजिटल हो गया है? वो हो गया है एन एच ए आई। और दोस्तों जो एन एच ए आई है इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आ जाता है, लास्ट ईयर आया भी था। सबसे ज्यादा सड़क बनाने में यानी कि कितनी सड़क बनाई है? तीन हजार नौ सौ उनासी किलोमीटर इन्होंने रिकॉर्ड बनाया था सड़क बनाने का, तीन हजार नौ सौ उनासी किलोमीटर पिछले साल। तो ये भी आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर सी यानी कि एन एच ए आई इसका राइट आंसर है। बढ़ते आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। हाल ही में ए वैद्यनाथ का निधन हुआ, वे किस संगठन के पूर्व सदस्य थे? किस संगठन के? फिक्की के, योजना आयोग के, एशोम के, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका दोस्तों जो राइट आंसर है वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि योजना आयोग के, यानी कि प्लानिंग कमीशन। लेकिन इसका नाम बदलकर दोस्तों अब क्या कर दिया गया है? वो कर दिया गया है नीति आयोग। जब भी जब गवर्नमेंट ये मोदी गवर्नमेंट आई थी यानी कि बी जे पी की जो गवर्नमेंट आई थी, उन्होंने इसका नाम बदलकर क्या कर दिया था? नीति आयोग। अब इसका नाम क्या है? नीति आयोग, यानी कि योजना जो योजना आयोग था उसका नाम क्या है? नीति आयोग। और जो ये ए वैद्यनाथ इनका निधन हुआ वे किस संगठन के थे? वो थे योजना आयोग के। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। I hope आपके समझ में आ गया होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। हाल ही में ऑपरेशन डेजर्ट डेजर्ट चेक किस राज्य ने शुरू किया है? महाराष्ट्र ने, गुजरात ने, राजस्थान ने, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका दोस्तों जो राइट आंसर है वो हो जाएगा राजस्थान, यानी कि जो ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो बहुत ही अच्छी लगे, वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करके मुझे बताना कि वीडियो कैसी लगी। और जो भी स्टूडेंट आज नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। और दोस्तों जो ये डेजर्ट चेक है ये क्या है? इसमें दोस्तों जैसे कि किसी देश के जो गुप्तचर होते हैं आकर हमारे देश में छिप जाते हैं, उनको ढूंढ कर निकालना, उनको देखना कि ये कौन है, उनकी पूरी जानकारी लेना, इस चीज को शुरू करने के लिए डेजर्ट चेक की शुरुआत की गई है ऑपरेशन की। ये एक तरह का ऑपरेशन है जिसकी शुरुआत की गई है राजस्थान में, यानी कि जो ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट आंसर है। क्योंकि जो राजस्थान का बॉर्डर है दोस्तों वो किससे लगता है? वो पाकिस्तान से लगता है। जो लेफ्ट साइड में इसके पाकिस्तान है उससे इसका बॉर्डर लगता है राजस्थान का। तो इस चीज को देखते हुए वहां पे ऑपरेशन डेजर्ट चेक शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है राजस्थान। बढ़ते आगे।
और दोस्तों वहां पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी है राजस्थान से रिलेटेड, वो देख लेते हैं। स्वास्थ्य मित्र नियुक्त किया गए किए गए हैं कहाँ पे? राजस्थान में। हर गांव में दोस्तों एक स्वास्थ्य मित्र नियुक्त किया गया है। राजकोप सिटीजन ऐप नियुक्त ये लॉन्च की गई है राजस्थान में, क्योंकि जो ई पास होते थे कोरोना जैसे चला हुआ है उस चीज को देखते हुए ई पास जारी करने के लिए राजकोप सिटीजन ऐप भी लॉन्च की गई थी। इस्माइल ई लर्निंग प्लेटफॉर्म कहाँ पे लॉन्च किया गया था? राजस्थान में। आयु एवं सेहत साथी ऐप कहाँ पे लॉन्च की गई है? राजस्थान में। To consult with a doctor online, यानी कि ऑनलाइन आप किसी भी डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते थे कर सकते हैं अपॉइंटमेंट लेके। तो चारों पॉइंट राजस्थान से रिलेटेड है और इंपॉर्टेंट भी है। बढ़ते आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। हाल ही में सर जहां ऑनलाइन अंतर्राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप किसने जीती है? ऑप्शंस को पढ़ लेते हैं। कार्लसन मैग्नस ने, सकरियार मोमेदिराव ने या फिर स्वामीनाथन ने। ऑप्शन नंबर जो इसका बी है दोस्तों, सकरियार मोमेदिराव, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। इन्होंने दोस्तों सर जहां ऑनलाइन अंतर्राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप जीती है। ये आपको नाम याद रखना है, इंपॉर्टेंट नाम है दोस्तों। और ये दोस्तों ये किस कंट्री से है? ये आते हैं अजरबैजान कंट्री से ये बिलोंग करते हैं। कौन? सकरियार। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और दोस्तों ये है सकरियार, आप सकते हैं जो कि अजरबैजान के रहने वाले हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। हाल ही में बेल्जियम में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? रवीश उपाध्याय को, मनोज कुमार को, संतोष झा को या फिर इनमें से कोई नहीं? इसका दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा संतोष झा, यानी कि जो ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनको बेल्जियम में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। दोस्तों जो भी एम्बेसडर होते हैं, जो भी हाई कमिश्नर होते हैं, जो की दूसरी कंट्री में नियुक्त किए जाते हैं, उससे दोस्तों क्वेश्चन आ जाता है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट होते हैं। तो दोस्तों ये है संतोष झा, आप देख सकते हैं इनको बेल्जियम में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट हाई कमिश्नर और राजदूत है जो यानी कि एम्बेसडर है जिनको अदर कंट्री में नियुक्त किया गया है भारत के। गायत्री कुमार जो कि ब्रिटेन में हाई कमिश्नर बनाए गए हैं। सुशील कुमार सिंघल जो कि पापुआ न्यू गिनी में भारत के नए हाई कमिश्नर बनाए गए हैं, हाई कमिश्नर। स्विट्जरलैंड में दोस्तों मोनिका मेहता को एम्बेसडर बनाया गया है। सीबी जॉर्ज को कुवैत में एम्बेसडर बनाया गया है और रवीश कुमार को फिनलैंड में एम्बेसडर बनाया गया है। राहुल श्रीवास्तव को रोमानिया में एम्बेसडर बनाया गया है और शंभू एस कुमार को फिलीपींस में एम्बेसडर बनाया गया है। ये सभी सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं क्योंकि इनसे क्वेश्चन जरूर आने वाला है एग्जाम्स में। बढ़ते हैं आगे।
तो दोस्तों जो ये मैं क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ, जैसे कि ये सारे इसमें एम्बेसडर और हाई कमिश्नर थे, तो आपको क्या करना है, आपको एक पेज लेना है, उस पर सभी एम्बेसडर और हाई कमिश्नर को लिख लेना है, क्योंकि अगर आप अलग अलग लिखेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, आप भूल जाएंगे। अगर आप सभी चीजों को जो कैटेगरी वाइज है, एक ही कैटेगरी के सभी चीजों को आपको एक जगह लिखना है, दूसरी कैटेगरी की चीजों को सभी को एक जगह लिखना है। जैसे कि ये सारे हाई कमिश्नर और ये एम्बेसडर है, आपको एक पेज पे लिखना है, सभी स्कीम्स एक पेज पे लिखने हैं, सभी पोर्टल एक जगह पे लिखने हैं, सभी एप्स एक जगह पे लिखने हैं आपको। तो दोस्तों ऐसे आप अलग अलग मत लिखिए क्योंकि इससे आप कंफ्यूज हो जाएंगे। चलते आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, इसका जो पीडीएफ लिंक होगा आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके वहां पे पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करके मुझे बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, और दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर करना है, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें प्लीज। और वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.